नमस्ते फ्रेंड्स मैं हूँ पूनम स्वागते मेरे चैनल में आज आपके साथ बहुत ही अमेजिंग टिप सेयर करूँगी सारी टिप बहुत ही योजफुल है तो आप इसको अपने घर में बड़ी आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं तो बीना देर करे हुए आज की टिप स्ट चीज से केवल एक मिनट में घर चमकाने का तरीका बताऊंगी तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और आप देश दुनिया के किस कोने से इस वीडियो को देख रहे हैं अपने सहर्य गाओं को नाम जरूर मेंसन करें जिससे कि मैं आपको थाइंक्यू बोल सकू आप सब को फिर से एक बार बहुत-बहुत धन्यवात कहूंगी और आज की अमेजिंग सी टिप स्टार्ट करऊंगी और आज की खास बात यह है कि इस टिप को आप सब अपने घर में इस्तेमाल कर सकते बड़ी आसानी से देखिया हम अपने घर में बरस्तों करते ही करते हैं ऐसा कोई घर नहीं होता ज़हां टूथ पेस्ट नहीं आता और जब यह पाउच को फेक देते हैं लेकिन आज आज आपको बढ़ियां सिट्टी बताऊंगी यकीन मानिए इस्तेमाल करिएगा तो यह देखिए इसमें भी बिल्कुल भी पेस्ट नहीं बचा है तो मैंने पीछे कपाट इस तरह से कट कर लिया हम लोग सोचते हैं कि यह पाउस खाली हो गया इसमें पेस्ट नहीं है तो हम बिल्कुल भी नहीं होता देखिए कितना सारा टूथ पेस्ट इसके अंदर रहता है तो अब हमको एक काम और करना है हमको लेना है गुनगुना पानी मैंने इस पानी को हलका सा गरम कर लिया है और एक कांच के बरतन में इस पानी को डाल दिया है आप स्टील के बरतन में या तुकडों के अंदर पेस्ट लगा है तो आपको इस तरह से पेस्ट को चुटाना है आप चाहें तो हाथ से इस्पून से किसी भी तरह ये comfort के हिसाप से इस paste को घोल सकते हैं अब आप पानी का color देख सकते हैं कितना बढ़ियां आ गया है और इस रेपर में जितना भी paste लगा था ना सारा toothpaste इस पानी में घुल गया है अब हमको इस तरह से इसके यह जो कटे हुए पीशे ना निकाल देने हैं यह देखे इनमें बिल्क इतनी सी ही टीप है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तब ही आप घर की साफ सफाई अच्छे से कर पाएंगे तो अब हमको इस बावल में थोड़ा सा और पानी डालना है और अच्छे से खांगाल के इस बोटल के अंदर डाल देना है तो मदद करेंगे और वो कौन सी चीज है वो है हार्पिक एक हार्पिक हमेशा आप अपनी किचन में रखा करें इतना यूजफूल होता है आप इससे बहुत सारी चीजें चुटकियों में क्लीन कर सकते हैं तो हमने यहां पे केवल दो चोटे चमच हार्पिक का इस्तेमाल किया अगर आप किसी स्टील बरतन में हार्पिक का इस्तेमाल करते हैं तो इसमें दाग लग जाता है जो आसानी से आप छुटाने ही पाएंगे इसलिए आप ब्लू प्लास्टिक की बॉटल में ही हार्पिक डाल दें अब हमको अच्छे से बोटल को सेक करना है तो देखिए बड से इस्तेमाल करना है कितना इस्तेमाल करना है और कहां इस्तेमाल करना है बस आपको वो चीज और ध्यान से देख लेनी है तो आपके घर में जैसे आप बरतंद होते ना तो आज पास की जगा बहुत गंदी हो जाती है जैसे हम कई बार चाय पी के इस तरह से कप या ग्लास तो आप इस powerful solution से उसको सही कर सकते हैं चुठकियों में सही कर सकते हैं बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा लेकिन बस इस्तेमाल करने का तरीका आप देख लें हाँ आपको इस टील के किसी भी चीज में इसको इस्तेमाल नहीं करना और अगर आप इस टील के चीज में डाल र चाहते हैं तो इस तरह से साप करें लेकिन आज मैं टाइल वगेरा साप करके दिखाऊंगे देखिए अभी दीवाली का समय आ रहा है सब के घर में साप सफाई चल रही है तो अगर आप इस तरह का एक powerful solution बना के रखते हैं तो आप अपने घर के काम चुठकियों में निप् भी रख सकते हैं खराम नहीं होता 15-20 मिनट छोड़ने के बाद जो भी इसमें गंदगी जमती न वह बहुत अच्छे से फूल जाएगी और 15-20 मिनट बाद आपको लेना है इस तरह का एक ब्रस ब्रस आपको इसा भी ले सकते हैं इस तरह का toothpaste जिससे करते हैं वह वाला भी ब बस आप हात लगा रहे हैं और यह निकल रही है तो बस आपको हलके हातों से इस तरह से रगड देना है और बस पानी से क्लीन कर लेना है आप देखेंगे कि जिस भी जगह आपने इस solution को डाला होगा जिस जगह भी आपने क्लीन किया होगा ना तो रिजल्ट देखके आप च तिप को आपने बहुत अच्छे से समझा होगा और अपने घर में आप जरूर इस्तेमाल करेंगे तो आज की वीडियो को यहीं हैंड करूंगी आप से फिर मिलूंगी एक न्यू रेस्पी और बहुत सारी किचन टिप्स के साथ तब तक टेक क्यार एंड बाबा